नमस्कार दोस्तों, Education 24 में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो आप सबके लिए बहुत ही खास होने वाला है। दोस्तों एक कमेंट आया था जिसके अंदर लिखा था कि सर बीए परीक्षा 2022 के अंदर हमारा जो geography का पेपर होने वाला है उसके अंदर हम हेडिंग कैसे लिखेंगे इसके बारे में बताइए। तो दोस्तों आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो के अंदर मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा और साथ में सात प्रश्नों का हेडिंग बना करके दिखाऊंगा कि किस तरीके से आपको geography के अंदर हेडिंग बनाना है। तो दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और अगर अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। तो दोस्तों आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले हम लोग सात प्रश्नों का हेडिंग बना करके सीखते हैं। दोस्तों सात प्रश्नों का हेडिंग बताने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि आपका जो geography होता है, geography का मतलब क्या होता है उसको समझ लीजिए और geography के अंदर आपका किस किस प्रश्न से संबंधित यानी किससे संबंधित आपका क्वेश्चन आता है उसको समझ लीजिए। तो दोस्तों देखिए आपका जो geography होता है इसके अंदर आपका मानव के जीवन से आता है, मानव के रहन सहन, मानव के खान पान, मानव समाज, मानव जातियाँ, ठीक है, यानी कि धरती पे जो भी जीव निवास करते हैं उनके रहन सहन, उनके खान पान, उनके समाज, उनकी संस्कृति, उनके जातियाँ, उनके प्रजातियाँ, इससे संबंधित आपका geography के अंदर क्वेश्चन आता है। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन को हम लोग पढ़ेंगे और इसका हेडिंग बनाने की कोशिश करेंगे। पहला क्वेश्चन है मानव भूगोल की प्रकृति, शाखाओं एवं विकास क्रम का वर्णन कीजिए। दोस्तों किसी भी क्वेश्चन को अगर आप हेडिंग बनाना चाहते हैं तो आप क्या कीजिए, उस क्वेश्चन को दो से तीन बार पढ़िए और समझने की कोशिश कीजिए कि वो क्वेश्चन क्या कर रहा है। पेपर के अंदर बहुत सारे लोग गलती यही करते हैं कि क्वेश्चन को एक बार पढ़ते हैं और उसके बाद वो लोग हेडिंग बना कर लिखना शुरू कर देते हैं और जब दो चार लाइन लिख लेते हैं तो उसके बाद वो लोग भूलने लगते हैं कि अब इसके बाद हेडिंग क्या बनाऊँ। तो आपको ये गलती नहीं करना है, आपको क्वेश्चन को दो से तीन बार पढ़ना है, हो सके तो चार बार पढ़िए, पाँच बार पढ़िए, जब तक आपको ये क्लियर ना हो जाए कि प्रश्न क्या पूछ रहा है और क्या हेडिंग लिखना है। जैसे यहाँ पे पूछ रहा है कि मानव भूगोल की प्रकृति, यानी कि सबसे पहले तो ये क्लियर होगा कि मानव भूगोल की प्रकृति पूछ रहा है, उसके बाद शाखाओं यानी शाखा भी पूछ रहा है, उसके बाद विकास क्रम, विकास क्रम के बारे में भी पूछ रहा है। तो ये पूछ रहा है कि मानव भूगोल की प्रकृति क्या होती है, शाखा क्या होती है, विकास क्रम क्या होता है, इसका वर्णन करना है। तो इसका हेडिंग कैसे बनाएंगे तो समझिए। सबसे पहले हम लोग क्या लिखेंगे, सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे हम लोग लिखेंगे इसका भूमिका। दोस्तों देखिए एक चीज़ मैं बता दूं कि भूगोल के अंदर यानी भूगोल के अंदर आपका जो परीक्षा होगा उसके अंदर आप दो चीज़ लिख सकते हैं, या तो आप भूमिका लिख सकते हैं या तो आप उसका परिचय सॉरी परिभाषा लिख सकते हैं। भूमिका या परिभाषा दो चीज़ आपको लिखना होगा geography के अंदर। तो सबसे पहला हेडिंग हम क्या लिखेंगे दोस्तों, किसी भी प्रश्न का आप सबसे पहला हेडिंग लिखेंगे भूमिका या परिभाषा। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग क्या लिखेंगे, यहाँ पे हम लोग लिखेंगे परिभाषा नहीं लिखेंगे, यहाँ पे हम लोग लिखेंगे भूमिका। तो पहला हेडिंग हो जाएगा आपका भूमिका, ध्यान समझिएगा, पहला हेडिंग हो जाएगा दोस्तों हमारा भूमिका। अब भूमिका के अंदर क्या लिखेंगे दोस्तों, भूमिका के अंदर हम इसके बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देंगे कि मानव भूगोल क्या होता है, प्रकृति क्या होती है, शाखा क्या होता है, विकास क्या होता है, वर्णन क्या होता है, सभी के बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, पहला हेडिंग हो जाएगा भूमिका। उसके बाद दोस्तों दूसरा हेडिंग लिखेंगे। अब दूसरा हेडिंग क्या हो जाएगा हमारा, ध्यान से समझिए दोस्तों। यहाँ पे साफ साफ आपको कह रहा है कि मानव भूगोल की प्रकृति शाखा एवं विकास क्रम का वर्णन कीजिए। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग लिखेंगे मानव भूगोल के बारे में, क्योंकि पहला पॉइंट हमारा मानव भूगोल है। तो जब तक हम मानव भूगोल के बारे में नहीं लिखेंगे तब तक हम इसकी प्रकृति के बारे में कैसे लिखेंगे और इसके शाखा के बारे में कैसे लिखेंगे और इसके विकास क्रम के बारे में कैसे लिखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे मानव भूगोल। आपको बस ये समझदारी रखना है कि आपको ये देखना है कि प्रश्न जो है मेन प्रश्न मेन पॉइंट क्या है। तो मेन पॉइंट है दोस्तों मानव भूगोल, क्योंकि मानव भूगोल को ही टारगेट करके प्रकृति पूछ रहा है और इसी पर आधारित ये इसकी शाखा पूछ रहा है और मानव भूगोल की विकास क्रम के बारे में पूछ रहा है। तो हमारा दूसरा हेडिंग क्या हो जाएगा, दूसरा हेडिंग हो जाएगा हमारा मानव भूगोल। तो हम यहाँ पे दोस्तों लिखेंगे, दूसरा हेडिंग में लिखेंगे हम लोग मानव भूगोल। यहाँ पे हम लोग लिखेंगे मानव भूगोल। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए, ये जो मानव भूगोल आपका दूसरा हेडिंग है, इसके बारे में आप क्या करेंगे, इसके अंदर आप दूसरे हेडिंग के अंदर आप मानव भूगोल की परिभाषा लिखेंगे। आप यहाँ पे चूंकि परिभाषा हेडिंग नहीं लिखेंगे, आप यहाँ पे मानव भूगोल लिखेंगे और मानव भूगोल लिखने के बाद क्या करेंगे, यहाँ पे आप इसकी परिभाषा लिखेंगे। इसके अंदर मानव भूगोल जो दूसरा हेडिंग है इसके अंदर आपको परिभाषा लिखना है। अब चलिए तीसरा हेडिंग देखते हैं, तीसरा हेडिंग हमारा क्या होगा। तो दोस्तों देखिए यहाँ पे हम मानव भूगोल के बारे में लिख लिए। अब क्या है, अब आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे दोस्तों प्रकृति आती है, यानी कि मानव भूगोल की प्रकृति के बारे में पूछ रहा है। तो हमारा तीसरा हेडिंग क्या हो जाएगा, तीसरा हेडिंग हो जाएगा दोस्तों हमारा मानव भूगोल की प्रकृति। अब हम क्या करेंगे, दूसरे हेडिंग में हम मानव भूगोल यहाँ से यहाँ तक लिए थे, अब तीसरे हेडिंग में क्या करेंगे, तीसरे हेडिंग में हम यहाँ से लेके और यहाँ तक ले लेंगे। तीसरा हेडिंग हमारा यहाँ से यहाँ तक हो जाएगा मानव भूगोल की प्रकृति। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग लिखेंगे मानव भूगोल की प्रकृति। दोस्तों देखिए, जब आप प्रश्न को दो से तीन बार पढ़ेंगे तो आपको साफ साफ क्लियर हो जाएगा कि प्रश्न क्या पूछ रहा है और ऑटोमेटिक आपका जो हेडिंग है वो निकल के आ जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग का तीसरा हेडिंग हो जाएगा मानव भूगोल की प्रकृति। अब दोस्तों चौथा हेडिंग देख लेते हैं, चौथा हेडिंग हमारा क्या है। आपका दूसरा हेडिंग हो गया, तीसरा हेडिंग हो गया। अब दोस्तों चौथा हेडिंग क्या बनाएंगे, तो चौथा हेडिंग दोस्तों आएगा शाखा, क्योंकि देखिए कह रहा है कि मानव भूगोल की प्रकृति, शाखाओं एवं विकास क्रम का वर्णन कीजिए। तो दोस्तों दूसरे हेडिंग में तो हम लोग मानव भूगोल कर लिए, तीसरे हेडिंग में हम यहाँ से यहाँ तक लिख लिए, और चौथे हेडिंग में क्या लिखेंगे, चौथे हेडिंग में हम लिखेंगे मानव भूगोल की शाखा, प्रकृति को छोड़ देंगे, शाखा को लिख लेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हम इस तरीके से लिखेंगे मानव भूगोल की, मानव भूगोल की, मानव भूगोल की यहाँ पे लिखेंगे हम शाखा। हम प्रकृति लिख लिए हैं दोस्तों, पहले हम तीसरे हेडिंग में प्रकृति लिख लिए हैं, अब लिखेंगे मानव भूगोल की शाखा। अब दोस्तों पांचवा हेडिंग हम किस तरीके से लिखेंगे ध्यान दीजिए। अब यहाँ पे दोस्तों हमारा मानव भूगोल हो गया, मानव प्रकृति हो गया, मानव शाखा हो गया। अब क्या पूछ रहा है, अब पूछ रहा है दोस्तों विकास क्रम। अब विकास क्रम पूछ रहा है तो हमारा अगला हेडिंग क्या होगा, हमारा अगला हेडिंग होगा मानव भूगोल का विकास क्रम। तो हम लोग दोस्तों पांचवा हेडिंग लिखेंगे मानव भूगोल का विकास क्रम। तो यहाँ पे हम लिखेंगे मानव, मानव भूगोल की या मानव भूगोल का विकास क्रम। ये हमारा हो जाएगा दोस्तों पांचवा हेडिंग, ये हमारा पांचवा हेडिंग बन गया। अब छठा हेडिंग क्या होगा उसको समझिए। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए, अब यहाँ पे आप मानव भूगोल के बारे में लिख लिए, प्रकृति के बारे में लिख लिए, शाखा के बारे में लिख लिए, विकास क्रम के बारे में लिख लिए। तो यानी आपने जो है पूरा प्रश्न ही लिख लिया। लेकिन अगर आप थोड़ा सा बना करके और आपके पास थोड़ा सा दिमाग है और थोड़ा सा दिमाग लगाएंगे तो आप इसके अंदर एक हेडिंग और लिख सकते हैं। एक हेडिंग क्या लिख सकते हैं, एक हेडिंग लिख सकते हैं मानव भूगोल की विशेषता। तो यहाँ पे आप लिख सकते हैं मानव भूगोल की विशेषता, आप अपने दिमाग से बना के लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पर आप लिख दीजिए मानव भूगोल की मानव भूगोल की विशेषता, क्योंकि दोस्तों देखिए परीक्षा के अंदर आपको कम से कम तीन से चार पेज लिखना होता है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न के अंदर, और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न के अंदर जब तक आप हेडिंग नहीं लिखेंगे, कम से कम पाँच छः या सात हेडिंग नहीं लिखेंगे, तब तक आप अच्छे से तीन से चार पेज में नहीं लिख पाएंगे। तो हम अगला हेडिंग लिख देंगे मानव भूगोल की विशेषता, ये हमारा हेडिंग होगा। अब दोस्तों हम यहाँ पे देखते हैं तो हमारा जो पहला प्रश्न था इसके अंदर हमने मानव भूगोल लिख लिया, प्रकृति लिख लिया, शाखा लिख लिया, विकास क्रम लिख लिया और इसका वर्णन कर दिया। अब इसके अंदर बनाने के लिए कुछ भी नहीं है, तो हम क्या करेंगे, लास्ट में हम इसका निष्कर्ष लिख देंगे। याद रखिएगा लास्ट में आपको क्या करना है, लास्ट में इसका निष्कर्ष लिख देना है और निष्कर्ष निष्कर्ष के अंदर थोड़ा सा एक्सप्लेन करके लिख देना है। तो इस तरीके से दोस्तों हमारा जो पहला क्वेश्चन था कि मानव भूगोल के पर, मानव भूगोल की प्रकृति, शाखा, विकास क्रम का वर्णन कीजिए, तो इसके अंदर हम लोग किस तरीके से लिखे। सबसे पहले दोस्तों हम लोग लिखे इसकी भूमिका, उसके बाद हम लोग मानव भूगोल के बारे में लिखे, फिर मानव भूगोल की प्रकृति जिसके बारे में पूछा है तो मानव भूगोल की प्रकृति लिख दिए, फिर मानव भूगोल की शाखा लिख दिए, फिर उसके बाद हम लोग लिख दिए विकास क्रम, मानव भूगोल की विकास क्रम, उसके बाद मानव भूगोल की विशेषता हो गया, और लास्ट में जब आपका प्रश्न में कुछ नहीं पॉइंट बचा है तो आप लास्ट में निष्कर्ष लिख देंगे, आपका प्रश्न कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों ये पहला प्रश्न हो गया। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग दूसरे प्रश्न को देखेंगे। दूसरा प्रश्न क्या कर रहा है, तो दूसरा प्रश्न कह रहा है दोस्तों मानव भूगोल के प्रमुख सिद्धांतों का वर्णन कीजिए तथा कार्य क्षेत्र का वर्णन कीजिए। यानी कि यहाँ पे मानव भूगोल के प्रमुख सिद्धांत भी पूछ रहा है और इसका कार्य क्षेत्र भी पूछ रहा है, दो चीज पूछ रहा है। देखिए यहाँ पे मानव भूगोल के प्रमुख सिद्धांत पूछ रहा है, इसका वर्णन करने के लिए कह रहा है, और साथ ही साथ इसका कार्य क्षेत्र भी पूछ रहा है कि मानव भूगोल का कार्य क्षेत्र क्या है। तो हम क्या करेंगे, पहला हेडिंग कैसे लिखेंगे, यहाँ पे ध्यान से देखिए। अब यहाँ पे दोस्तों पहला हेडिंग हम क्या लिखेंगे, तो पहला हेडिंग हम लिखेंगे भूमिका या भूमिका या परिभाषा, दो ही चीज़ आप लिख सकते हैं भूगोल के अंदर, या तो भूमिका या परिभाषा। तो इसके अंदर दोस्तों हम लिखेंगे भूमिका, यहाँ पे भूमिका आप लिखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा भूगोल के अंदर। यहाँ पर दोस्तों हम पहला हेडिंग लिख दिए भूमिका। तो दूसरे प्रश्न का हमारा पहला हेडिंग क्या हो गया, दूसरे प्रश्न का हमारा पहला हेडिंग हो गया भूमिका। अब अगला हेडिंग क्या लिखेंगे, तो अगला हेडिंग लिखेंगे दोस्तों मानव भूगोल, क्योंकि यहाँ पे पहला पॉइंट ही है मानव भूगोल। तो हम लोग क्या लिखेंगे, अगला पॉइंट लिखेंगे मानव भूगोल। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिखते हैं मानव भूगोल दूसरा हेडिंग। ये हो गया दोस्तों हमारा मानव भूगोल, हमारा दूसरा हेडिंग हो गया। चलिए दूसरा हेडिंग मानव भूगोल हो गया। अब तीसरा हेडिंग क्या लिखेंगे दोस्तों, तो दूसरे प्रश्न में देखते हैं तीसरा हेडिंग क्या बन सकता है। तो तीसरा हेडिंग क्या बनेगा, यहाँ पर दोस्तों कह रहा है प्रमुख सिद्धांत। अब दोस्तों हम लोग को पॉइंट मिल गया प्रमुख सिद्धांत, तो अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम इसके अंदर थोड़ा सा जोड़ देंगे मानव भूगोल के प्रमुख सिद्धांत, इस तरीके से हम लिख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग लिखेंगे मानव भूगोल के प्रमुख सिद्धांत। तो यहाँ पे हमारा अगला हेडिंग हो गया मानव मानव भूगोल के मानव भूगोल के प्रमुख सिद्धांत। ये दोस्तों हमारा हो गया अगला हेडिंग। अब दोस्तों आप एक बार ध्यान रखिएगा, यहाँ पे मानव भूगोल के प्रमुख सिद्धांत के बारे में पूछ रहा है, तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, आप इसके अंदर अगर आप चाहें, अगर आपको याद है, थोड़ा बहुत भी याद है, तो इसके अंदर आप पॉइंट देके एक नंबर, दो नंबर और तीन नंबर इस तरीके से आप पॉइंट देके लिखेंगे तो थोड़ा और अच्छा रहेगा आपके लिए। देखिए मानव भूगोल के मानव भूगोल के प्रमुख सिद्धांत के बारे में पूछा है। तो अगर आपको थोड़ा बहुत याद है तो आप क्या कीजिए, आप इसके अंदर पॉइंट नंबर एक, पॉइंट नंबर दो, पॉइंट नंबर तीन इस तरीके से करके हेडिंग बनाकर लिख देंगे तो आपको और ज़्यादा नंबर मिलेगा और देखने में भी अट्रैक्टिव लगेगा। लेकिन अगर आपको पॉइंट याद नहीं है तो कोई बात नहीं, इसको छोड़ दीजिए, आप लिखिए मानव भूगोल के प्रमुख सिद्धांत, ये हेडिंग दाग दीजिए। चलिए अब हम लोग चौथा हेडिंग लिखते हैं। इसके अंदर चौथा हेडिंग क्या बन जाएगा, तो प्रश्न नंबर दो का चौथा हेडिंग क्या होगा, देखिए मानव भूगोल हो गया, प्रमुख सिद्धांत हो गया। अब इसका वर्णन करने के लिए बोल रहा है, वर्णन करेंगे तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं कि इसका और क्या पूछ रहा है। दोस्तों और पूछ रहा है इसका कि मानव भूगोल का कार्य क्षेत्र का वर्णन कीजिए। तो हम लोग दोस्तों यहाँ पे क्या करेंगे, कार्य क्षेत्र पॉइंट को पकड़ेंगे और यहाँ पे लिख देंगे इसका अगला हेडिंग कार्य क्षेत्र। तो यहाँ पे दोस्तों लिखेंगे मानव भूगोल का कार्य क्षेत्र, मानव मानव भूगोल का कार्य क्षेत्र, इस तरीके से हम इसको हेडिंग के रूप में लिख लेंगे। मानव भूगोल का कार्य क्षेत्र क्या है, इसके बारे में हम लोग लिख देंगे। दोस्तों हमारा चौथा हेडिंग भी हो गया मानव भूगोल का कार्य क्षेत्र, क्योंकि देखिए दूसरे हेडिंग में दूसरे प्रश्न में पूछा है कि मानव भूगोल के प्रमुख सिद्धांत के बारे में बताइए, इसका वर्णन कीजिए और कार्य क्षेत्र का वर्णन कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे हम लोग मानव भूगोल के प्रमुख सिद्धांत में लिख दिए, उसके बाद मानव भूगोल का कार्य क्षेत्र भी हो गया जो पूछा था प्रश्न के अंदर। अब पांचवा हेडिंग क्या लिखेंगे, ध्यान समझिए। अब पांचवा हेडिंग हम क्या लिख सकते हैं, तो पांचवा हेडिंग लिख सकते हैं दोस्तों अपने मन से बना के ये मानव भूगोल की आवश्यकता क्या है, क्योंकि देखिए इसके अंदर जब कार्य क्षेत्र पूछा है, प्रमुख सिद्धांत पूछा है, तो इसकी आवश्यकता के बारे में भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे दोस्तों हम लिखेंगे मानव भूगोल की आवश्यकता, यहाँ पे आप लिख सकते हैं मानव भूगोल की आवश्यकता, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे हम लिखेंगे मानव भूगोल की आवश्यकता, ये हमारा हो गया पांचवा हेडिंग। अब दोस्तों मानव भूगोल की आवश्यकता हो गया। अब देखेंगे कि प्रश्न के अंदर और कौन सा पॉइंट छूट रहा है जिसको हम हेडिंग बनाकर लिख सकते हैं। तो दोस्तों देखिए पहले हम मानव भूगोल लिख लिए दूसरे हेडिंग में, तीसरे हेडिंग में हम प्रमुख सिद्धांत लिख लिए, चौथे हेडिंग में हम क्या लिख लिए, चौथे हेडिंग में हम ये लिख लिए कार्य क्षेत्र, पांचवें हेडिंग में हम बना के लिख लिए मानव भूगोल की आवश्यकता। तो अब दोस्तों यहाँ पे कोई भी पॉइंट नहीं बचा है लिखने के लिए प्रश्न के अंदर, तो हम क्या करेंगे लास्ट में हम यहाँ पे लिख देंगे निष्कर्ष। ध्यान से समझिए, यहाँ पे छठे हेडिंग में हम लिख देंगे यहाँ पे निष्कर्ष, और निष्कर्ष के अंदर हम दोस्तों थोड़ा बहुत एक्सप्लेन करके सभी के बारे में लिख देंगे, तो यह हमारा क्वेश्चन का हेडिंग कंप्लीट हो जाएगा। जैसे सबसे पहले हम लोग भूमिका लिखेंगे और लास्ट में निष्कर्ष लिखेंगे, याद रखिएगा। लेकिन बीच में क्या पूछा है, बीच में मानव भूगोल है, तो सबसे पहले हम लोग मानव भूगोल के यहाँ पे परिभाषा लिख देंगे और उसके बाद मानव भूगोल के प्रमुख सिद्धांत पूछा है। देखिए क्वेश्चन के अंदर पूछा है मानव भूगोल के प्रमुख सिद्धांत, तो तीसरे हेडिंग में हम क्या करेंगे, तीसरे हेडिंग में मानव भूगोल के प्रमुख सिद्धांत लिखेंगे। उसके बाद दोस्तों चौथा पॉइंट पूछा है, चौथा पॉइंट पूछा है कि मानव भूगोल के प्रमुख सिद्धांतों का वर्णन कीजिए और इसके कार्य क्षेत्र का वर्णन कीजिए। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिखेंगे, अगला हेडिंग बना के लिखेंगे मानव भूगोल का कार्य क्षेत्र। उसके बाद मानव भूगोल की आवश्यकता है, ये हम अपने मन से जोड़ के लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। मानव भूगोल की आवश्यकता क्या है इसके बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देंगे तो हमारे लिए अच्छा रहेगा। और लास्ट में जब कुछ नहीं बचेगा तो हम यहाँ पे निष्कर्ष कर देंगे, तो हमारा दूसरा प्रश्न का भी हेडिंग कंप्लीट हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों हम लोग तीसरे प्रश्न का हेडिंग देखेंगे, तीसरे प्रश्न क्या कह रहा है। तो दोस्तों देखिए यहाँ पर तीसरा प्रश्न कह रहा है कि विश्व में जनसंख्या का वर्तमान वितरण एवं इसके प्रतिरूपों की व्याख्या कीजिए। यानी कि विश्व में जो जनसंख्या का वर्तमान वितरण है उसका प्रतिरूप क्या है, उसकी व्याख्या के बारे में इसकी व्याख्या करना है। तो इसको दोस्तों हम लोग लिखेंगे यहाँ पे, इसकी भी हेडिंग बनाएंगे हम लोग। तो इसका पहला हेडिंग क्या बनेगा दोस्तों, यहाँ पे देखिए इसका पहला हेडिंग क्या लिखेंगे, तो इसके पहले हेडिंग में दोस्तों हम लोग लिखेंगे इसकी, या तो हम भूमिका लिख सकते हैं या फिर हम देखिए तो डायरेक्ट हम लिख सकते हैं कि विश्व में जनसंख्या का वर्तमान पूछा है, वर्तमान वितरण पूछा है, तो हम डायरेक्ट लिखेंगे। यहाँ पे हमको पॉइंट मिल गया जनसंख्या का वर्तमान वितरण या फिर जनसंख्या मिल गया हमको, तो हम दोस्तों लिखेंगे जनसंख्या की परिभाषा लिखेंगे, क्योंकि विश्व में जनसंख्या का वर्तमान वितरण क्या है। तो यहाँ पर अगर मेन पॉइंट देखें तो मेन पॉइंट क्या है आपका, मेन पॉइंट आपका जनसंख्या, क्योंकि पूरा प्रश्न जो है जनसंख्या के ऊपर ही निर्धारित है, क्योंकि जनसंख्या के बारे में ही पूछा है, जनसंख्या का वितरण क्या है और जनसंख्या का प्रतिरूप क्या है। तो यहाँ पे जो इसका प्रश्न का जो आधारशिला है, आधारशिला आपका जनसंख्या है, तो हम पहले लेंगे जनसंख्या के बारे में लिखेंगे, यहाँ पे हम भूमिका नहीं लिखेंगे, हम डायरेक्ट जनसंख्या को लिखेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा जो पहला हो जाएगा, यहाँ पे हमारा पहला हेडिंग हो जाएगा जनसंख्या। दोस्तों हम इसके अंदर क्या लिखेंगे ध्यान समझिए, जनसंख्या के अंदर दोस्तों जनसंख्या के बारे में लिखेंगे कि जनसंख्या की परिभाषा क्या है। नॉर्मली हम जनसंख्या की परिभाषा लिख देंगे तो हमारा पहला हेडिंग कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद दोस्तों दूसरा हेडिंग क्या बना सकते हैं, तो देखिए दूसरा हेडिंग हम क्या बना सकते हैं उसको समझिए। कह रहा है कि विश्व में जनसंख्या का वर्तमान वितरण एवं इसके इसके प्रतिरूपों की व्याख्या कीजिए, यानी कि इसके प्रतिरूप की व्याख्या करने के लिए बोल रहा है। लेकिन सबसे पहले क्या बोल रहा है, सबसे पहले बोल रहा है वर्तमान वितरण। तो दूसरा हेडिंग हमारा क्या हो जाएगा, दूसरा हेडिंग हो जाएगा हमारा वर्तमान वितरण। पहला हेडिंग हो गया हमारा जनसंख्या, दूसरा हेडिंग हो जाएगा वर्तमान वितरण। तो दूसरा हेडिंग हम लिखेंगे यहाँ पे वर्तमान वितरण। तो यहाँ पे इसको बना करके लिखेंगे जनसंख्या वितरण, यहाँ पे बना करके लिखेंगे जनसंख्या वितरण। ये दोस्तों हमारा हो गया दूसरा हेडिंग। इस तरीके से आपको बना के लिखना है, थोड़ा सा आपको अपना दिमाग भी लगाना पड़ेगा। देखिए दूसरा हेडिंग हो गया हमारा जनसंख्या वितरण। अब तीसरा हेडिंग क्या लिखेंगे इसको समझिए। तीसरा हेडिंग क्या होगा यहाँ पे देखिए प्रश्न नंबर तीन के अंदर देखते हैं। अब कह रहा है कि विश्व में जनसंख्या का वर्तमान वितरण एवं इसके प्रतिरूपों की व्याख्या कीजिए। तो दोस्तों अब हम क्या करेंगे कि दोस्तों देखिए इसके अंदर हम ले लेंगे यहाँ से और यहाँ तक। एक बार हम लोग जनसंख्या का देखिए यहाँ पे एक बार हम लोग लिखे हैं जनसंख्या वितरण के बारे में लिखे हैं, और अब हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे जनसंख्या वितरण हो गया। अब हम लोग लिखेंगे कि विश्व में जनसंख्या का वर्तमान वितरण, यानी कि यहाँ से लेके और यहाँ तक हम लोग तीसरा हेडिंग लिख देंगे, यहाँ से यहाँ तक तीसरा हेडिंग लिख देंगे तो हमारा हेडिंग तैयार हो जाएगा। तो क्या लिखेंगे, विश्व में जनसंख्या का वर्तमान वितरण। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा तीसरा हेडिंग हो जाएगा विश्व में, विश्व में जनसंख्या का, विश्व में जनसंख्या का वर्तमान वितरण। यहाँ पे दोस्तों हमारा तीसरा हेडिंग हो जाएगा विश्व में जनसंख्या का वर्तमान वितरण, ये हमारा तीसरा हेडिंग हो गया। अब दोस्तों हम लोग देखेंगे, देखिए तीसरा प्रश्न हो गया हमारा विश्व में जनसंख्या का वर्तमान वितरण। दोस्तों देखिए पहले हम लोग जनसंख्या के बारे में लिखेंगे, इसके अंदर आप परिभाषा लिख दीजिएगा, उसके बाद जनसंख्या का वितरण क्या है इसके बारे में भी लिख दीजिएगा, और तीसरा हेडिंग हो जाएगा विश्व में जनसंख्या का वर्तमान वितरण। ये तो केवल जनसंख्या का वितरण लिखे हैं, इसके बारे में आप लिखेंगे, लेकिन जब विश्व ले लेंगे, यहाँ पे जब विश्व शब्द एड हो जाएगा तो पूरे विश्व में जनसंख्या का वर्तमान वितरण क्या है इसके बारे में आपको लिखना पड़ेगा। उसके बाद चौथा हेडिंग क्या हो सकता है वो देखिए। अब हम लोग प्रश्न को देखते हैं। प्रश्न नंबर तीन जो है इसके अंदर जो है अगला हेडिंग क्या बना सकते हैं, तो इसके अंदर अगला हेडिंग क्या होगा, तो इसके अंदर अगला हेडिंग हो जाएगा दोस्तों प्रतिरूप, क्योंकि जनसंख्या लिख लिए, जनसंख्या का वर्तमान वितरण लिख लिए और विश्व में जनसंख्या का वर्तमान वितरण लिख लिए, तीन हेडिंग हम बना लिए। अब अगला हेडिंग क्या बनाएंगे ध्यान समझिए। अगला हेडिंग है कि इसके प्रतिरूपों की व्याख्या कीजिए, यानी कि इसके प्रतिरूप के बारे में पूछ रहा है तो हम इसके प्रतिरूप के बारे में भी लिखेंगे। लेकिन उससे पहले दोस्तों एक बात और ध्यान रखिएगा, अगर हम यहाँ पे जो लिखे हैं विश्व में जनसंख्या का वर्तमान वितरण, तो इसके अंदर अगर आप चाहें तो पॉइंट बना के लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पे विश्व में जनसंख्या का वर्तमान वितरण पूछा है, तो दोस्तों देखिए विश्व के अंदर जो भी जनसंख्या निवास करते हैं, जो भी लोग रहते हैं, तो वो लोग दोस्तों अलग अलग वातावरण के हिसाब से रहते हैं, अलग अलग रहन सहन होता है उन लोगों का। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग बना के लिख सकते हैं विश्व में जनसंख्या का वर्तमान वितरण है। अब इसके अंदर हम बना के लिख सकते हैं, जैसे इसके अंदर पॉइंट नंबर एक देंगे और इसके अंदर हम लिखेंगे कि भूमि के आधार पर वितरण, यानी कि भूमि के अनुसार वितरण। देखिए जो भी जनसंख्या हमारी होती है भूमि के अनुसार भी वितरण होती है, यानी जो भूमि होती है उसके बनावट के अनुसार। जैसे मान लीजिए कि कहीं की भूमि पठार है, यानी कहीं पहाड़ है तो कहीं समतल है, तो कहीं ऊंची ऊंची भूमि है, कहीं पठार है, कहीं नदी है, तो इस तरीके से हम भूमि के आधार पर भी इसको वितरण कर सकते हैं। तो यहाँ हम यहाँ पर लिखेंगे भूमि के आधार पर वितरण, इस तरीके से हम हेडिंग बना करके लिखेंगे। दोस्तों देखिए आपको अपना दिमाग लगाना पड़ेगा थोड़ा सा, तभी आप हेडिंग लिख पाएंगे। उसके बाद दूसरा पॉइंट हम क्या बना सकते हैं, भूमि के आधार पर हो गया। अब दोस्तों हम लोग लिख सकते हैं रहन सहन। अब हम लोग लिख सकते हैं रहन सहन एवं रहन सहन एवं खान पान के आधार पर, क्योंकि रहन सहन एवं खान पान भी बहुत ही रहन सहन एवं खान पान के आधार पर आपका वितरण हो गया। इस तरीके से आप बना करके लिख सकते हैं। रहन सहन एवं खान पान के आधार पर आपका वितरण हो गया दूसरा पॉइंट। अब तीसरा पॉइंट भी आप लिख सकते हैं इसके अंदर। तीसरा पॉइंट क्या हो गया दोस्तों, संस्कृति के आधार पर आप लिख सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हम लोग तीसरा लिख देंगे कि संस्कृति के संस्कृति के आधार पर वितरण। यहाँ पे हो गया हमारा संस्कृति के आधार पर वितरण। ये दोस्तों हो गया हमारा तीन पॉइंट इसके अंदर लिख लिए। दोस्तों देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में जनसंख्या का वर्तमान वितरण, जैसे क्वेश्चन को पहले पढ़ लेते हैं। देखिए क्वेश्चन कह रहा है कि विश्व में जनसंख्या का वर्तमान वितरण एवं इसके प्रतिरूपों की व्याख्या कीजिए। तो सबसे पहले तो हम लोग जनसंख्या लिख लिए हेडिंग, उसके बाद दूसरा हेडिंग लिख लिए जनसंख्या का वितरण, उसके बाद तीसरा हेडिंग लिख लिए विश्व में जनसंख्या का वर्तमान वितरण। तो जब हम विश्व में जनसंख्या का वर्तमान वितरण लिखेंगे तो इसके अंदर हमको ये भी लिखना पड़ेगा कि विश्व में जो भी जनसंख्या विश्व में जो भी जनसंख्या वर्तमान वितरण होती है उसके अंदर क्या क्या और अलग हो सकता है। जैसे यहाँ पे हम लोग लिखे हैं कि भूमि के आधार पर वितरण हो सकता है, जैसे भूमि के आधार पर वितरण हो सकता है, उसके बाद रहन सहन के आधार पर भी वितरण हो सकता है, और खान पान के आधार पर भी वितरण हो सकता है, और संस्कृति के आधार पर भी वितरण हो सकता है। जैसे देखिए अगर चाइना के लोग हैं दोस्तों तो चाइना के लोग जो है चाइना में रह सकते हैं, इंडिया के लोग इंडिया में रह सकते हैं, पाकिस्तान के लोग पाकिस्तान में है, अमेरिका के लोग अमेरिका में। अब दोस्तों अगर अमेरिका के लोगों को इंडिया में कह देते हैं रहने के लिए तो क्या वो रह पाएंगे? नहीं रह पाएंगे, क्योंकि इंडिया में बहुत गर्मी होता है और अमेरिका में ज़्यादा गर्मी नहीं होता है। अब जैसे इंग्लैंड के लोग हैं और अगर इंग्लैंड के लोग को अफ्रीका में रहने के लिए बोल दे, ऑस्ट्रेलिया में रहने के लिए बोल दे तो वो लोग रहेंगे? नहीं रहेंगे। तो दोस्तों रहन सहन एवं खान पान के आधार पर भी जनसंख्या का वितरण होता है, तो इस बात को भी आप लिख सकते हैं। चलिए ये तो हमारा तीसरा हेडिंग हो गया और तीसरा हेडिंग के अंदर हम तीन पॉइंट लिख लिए। अब दोस्तों हमारा चौथा हेडिंग क्या होगा वो समझिए। चौथा हेडिंग हम क्या बनाएंगे, तो दोस्तों देखिए क्वेश्चन पूछ रहा है कि विश्व में जनसंख्या का वर्तमान वितरण एवं इसके प्रतिरूपों की व्याख्या कीजिए। तो पहले हम जनसंख्या लिख लिए, वर्तमान वितरण लिख लिए और विश्व में जनसंख्या का वर्तमान हो गया। अब बच रहा है आपका प्रतिरूप, प्रतिरूपों की व्याख्या कीजिए। कह रहा है कि इसके प्रतिरूपों की व्याख्या कीजिए। तो अगला हमारा प्रतिरूप है, तो हम दोस्तों अगला हेडिंग लिखेंगे यहाँ पे, चौथा हेडिंग हो जाएगा हमारा, चौथा हेडिंग हम लिखेंगे जनसंख्या का प्रतिरूप। यहाँ पे हम लोग लिखेंगे जनसंख्या का प्रतिरूप दोस्तों, जनसंख्या का प्रतिरूप, ये हमारा हो गया दोस्तों अगला हेडिंग। अब दोस्तों हम लोग देखेंगे कि क्वेश्चन के अंदर अब क्या बच रहा है। तो क्वेश्चन के अंदर अगर आप देखेंगे तो कुछ भी नहीं बच रहा है। जैसे जनसंख्या भी हो गया, वर्तमान जनसंख्या भी हो गया, विश्व में जनसंख्या का वर्तमान वितरण भी हो गया, उसके बाद इसके प्रतिरूप भी हो गया। तो अब इसके अंदर कुछ भी नहीं बच रहा है, तो हम क्या करेंगे, लास्ट में हम यहाँ पे लिख देंगे इसका निष्कर्ष। तो पांचवा हेडिंग दोस्तों हमारा हो जाएगा निष्कर्ष। इस तरीके से आपको अपना हेडिंग लिखना है। लास्ट में आप निष्कर्ष लिखेंगे, पहले आप भूमिका या उसकी परिभाषा लिखेंगे, इस तरीके से आपको लिखना है। तो दोस्तों देखिए, सबसे पहले हम लोग लिख लिए जनसंख्या, उसके बाद जनसंख्या वितरण लिख लिए। अब उसके बाद तीसरा हेडिंग लिख लिए विश्व में जनसंख्या का वर्तमान वितरण, यानी कि विश्व में जनसंख्या का वर्तमान वितरण कैसे होगा। और इसके अंदर हम लोग बना के लिख लिए भूमि के आधार पर, रहन सहन के आधार पर, खान पान के आधार पर और संस्कृति के आधार पर। उसके बाद चौथा हेडिंग बना लेंगे जनसंख्या का प्रतिरूप, यानी जनसंख्या का प्रतिरूप क्या होता है जो पूछा है क्वेश्चन के अंदर। और लास्ट में जब कुछ नहीं बचेगा तो हम निष्कर्ष लिख देंगे, तो हमारा हेडिंग तैयार हो जाएगा। तो दोस्तों हम लोगों ने तीसरे प्रश्न का भी हेडिंग तैयार कर लिया, जो हमारा तीसरा प्रश्न था, विश्व में जनसंख्या का वर्तमान वितरण एवं इसके प्रतिरूपों की व्याख्या कीजिए। अब दोस्तों हम लोग देखेंगे चौथा क्वेश्चन। चौथा क्वेश्चन कह रहा है कि बुशमैन के निवास क्षेत्र का वर्णन कीजिए। दोस्तों बुशमैन के निवास क्षेत्र का वर्णन करना है, तो इसके अंदर दोस्तों आप कंफ्यूज हो सकते हैं कि इसके अंदर दोस्तों आपको पॉइंट बहुत ज़्यादा नहीं दिया गया है, बहुत कम पॉइंट मिला है हेडिंग बनाने के लिए। तो इसका हेडिंग कैसे बनाएंगे ध्यान समझिएगा। सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले आप इसका भूमिका लिखेंगे। जो भी ये क्वेश्चन है, चौथा क्वेश्चन, बुशमैन के निवास क्षेत्र का वर्णन कीजिए। तो सबसे पहले आप इसका भूमिका लिखेंगे। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे भूमिका लिख लेते हैं। यहाँ पे जो हमारा चौथा क्वेश्चन है, इसका सबसे पहला हेडिंग क्या हो जाएगा, पहला हेडिंग हो जाएगा दोस्तों, हम यहाँ पे लिखेंगे इसका भूमिका। हम यहाँ पे भूमिका लिख लिए। चलिए अब देखेंगे इसका दूसरा, बुशमैन के निवास क्षेत्र का वर्णन कीजिए। तो दोस्तों अब यहाँ पे हम पहले लिख लिए हैं, देखिए पहले हम लोग लिख लिए हैं भूमिका, पहला हेडिंग हमारा भूमिका हो गया, तो भूमिका के अंदर हम थोड़ा सा इसके बारे में लिख देंगे। अब दोस्तों दूसरा हेडिंग क्या बनाएंगे, तो दूसरा हेडिंग हम देखेंगे क्या बन सकता है। तो कह रहा है कि बुशमैन के निवास क्षेत्र का वर्णन कीजिए। तो पॉइंट क्या है, पहला पॉइंट है हमारा बुशमैन। तो हम दोस्तों दूसरा हेडिंग क्या बनाएंगे, दूसरा हेडिंग बनाएंगे बुशमैन, क्योंकि देखिए पूरा प्रश्न हमारा बुशमैन के ऊपर ही निर्धारित है, यानी कि जो पॉइंट है मेन पॉइंट हमारा बुशमैन है। अगर बुशमैन को हटा देंगे केवल निवास क्षेत्र रहेगा, तो निवास क्षेत्र से कोई मतलब नहीं होता है, तो इसका मतलब हमारा बुशमैन ही मेन पॉइंट है। तो दूसरा हेडिंग हमारा होगा बुशमैन। तो यहाँ पर दोस्तों हम दूसरा हेडिंग क्या लिखेंगे, दूसरा हेडिंग हम लिखेंगे बुशमैन। यहाँ पे हमारा हो जाएगा बुशमैन, ये हमारा हो गया दूसरा हेडिंग। चलिए अब तीसरा हेडिंग क्या लिखेंगे दोस्तों, तो तीसरा हेडिंग देखिए क्या पूछ रहा है प्रश्न में, तीसरा पूछ रहा है कि बुशमैन के निवास क्षेत्र का वर्णन कीजिए। तो हमारा तीसरा हेडिंग यहाँ से लेकर और यहाँ तक बन जाएगा, बुशमैन के निवास क्षेत्र का वर्णन, यहाँ से यहाँ तक हमारा तीसरा हेडिंग बन जाएगा, तीसरा पॉइंट ही हो जाएगा बुशमैन के निवास क्षेत्र का वर्णन। तो हम लोग दोस्तों तीसरा हेडिंग लिखेंगे, तीसरा हेडिंग हम लोग लिखेंगे बुशमैन का निवास क्षेत्र। यहाँ पे हम लोग लिखेंगे बुशमैन का बुशमैन का निवास क्षेत्र। ये दोस्तों हमारा हो जाएगा तीसरा हेडिंग। यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिखेंगे बुशमैन का निवास क्षेत्र, तीसरा हेडिंग हो गया। अब चौथा हेडिंग क्या हो सकता है, अब चौथा हेडिंग देखिए। अब दोस्तों कह रहा है कि बुशमैन के निवास क्षेत्र का वर्णन कीजिए। अब दोस्तों यहाँ पे वर्णन करने के लिए बोल रहा है, तो वर्णन कैसे करेंगे, तो हम इसके निवास क्षेत्र को भी लिखेंगे और निवास क्षेत्र के प्रकार को भी लिखेंगे कि इसके जो बुशमैन होते हैं उनके कितने प्रकार के निवास क्षेत्र होते हैं, क्योंकि निवास क्षेत्र भी अलग अलग हो सकते हैं। तो हम लोग लिखेंगे कि बुशमैन के निवास क्षेत्र के प्रकार। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा चौथा जो हेडिंग हो जाएगा वो हो जाएगा बुशमैन के निवास क्षेत्र का प्रकार। तो हम लोग अगला हेडिंग लिख लेंगे बुशमैन के, बुशमैन के निवास, बुशमैन के निवास क्षेत्र का प्रकार। इस तरीके से हम बना के लिख लेंगे, क्योंकि देखिए अगर हम बुशमैन का निवास क्षेत्र लिख रहे हैं तो बुशमैन के निवास क्षेत्र के प्रकार भी हो सकते हो सकते हैं ना, तो यहाँ पे हम लोग प्रकार भी लिख लेंगे बना करके। अब देखेंगे कि क्वेश्चन के अंदर क्या बच रहा है। तो बुशमैन हो गया, बुशमैन का निवास क्षेत्र हो गया और निवास क्षेत्र का वर्णन भी हो गया। अब यहाँ पे कुछ नहीं बच रहा है, तो हम क्या करेंगे, लास्ट में हम दोस्तों यहाँ पे लिख देंगे निष्कर्ष। तो हमारा पांचवा जो हेडिंग हो जाएगा वो हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे निष्कर्ष। तो हमारा जो पूरा हेडिंग है कंप्लीट हो गया। पहले हम लिखेंगे भूमिका, भूमिका के अंदर आप इसके बारे में थोड़ा सा लिखेंगे, उसके बाद बुशमैन के बारे में लिखेंगे, फिर बुशमैन का निवास क्षेत्र लिखेंगे और बुशमैन का जो निवास क्षेत्र है उसके प्रकार लिख दिए और लास्ट में निष्कर्ष लिख देंगे, तो हमारा हेडिंग कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों चौथा प्रश्न जो था हमारा बुशमैन के निवास क्षेत्र का वर्णन कीजिए, उसका भी हेडिंग कंप्लीट हो गया। दोस्तों अब हम लोग पांचवें प्रश्न का हेडिंग बनाएंगे। पांचवा प्रश्न क्या कर रहा है कि मानवीय अर्थव्यवस्था का वर्गीकरण कीजिए, यानी कि मानव की जो अर्थव्यवस्था होती है उसका वर्गीकरण करना है। दोस्तों इसका हेडिंग कैसे बनाएंगे, तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले हम लोग इसकी भूमिका लिखेंगे। दोस्तों यहाँ पे हम लोग लिखेंगे सबसे पहले इसकी भूमिका। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा पहला हेडिंग हो जाएगा प्रश्न नंबर पाँच का पहला हेडिंग हो जाएगा। दोस्तों हम लोग यहाँ पे लिखेंगे सबसे पहले भूमिका। दोस्तों भूगोल के अंदर आप दो चीज़ लिख सकते हैं, या तो भूमिका लिख सकते हैं या उसकी परिभाषा लिख सकते हैं। तो हम दोस्तों यहाँ पे लिख लिए भूमिका। अब दोस्तों यहाँ पे दूसरा पर, दूसरा हेडिंग क्या लिखेंगे उसको समझिए। अब दोस्तों यहाँ पे पहला हम लोग लिखिए, अब दूसरा क्या कर रहा है दोस्तों, मानवीय अर्थव्यवस्था का वर्गीकरण कीजिए, यानी कि मानव की जो अर्थव्यवस्था होती है उसका वर्गीकरण करने के लिए कह रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे हम डायरेक्ट मानवीय अर्थव्यवस्था नहीं लिखेंगे। दूसरा पॉइंट हम यहाँ पे क्या करेंगे, सबसे पहले अर्थव्यवस्था के बारे में लिखेंगे कि अर्थव्यवस्था क्या होता है। जब तक हम अर्थव्यवस्था के बारे में नहीं लिखेंगे हमें क्लियर नहीं होगा कि मानवीय अर्थव्यवस्था क्या होता है। तो दूसरा हेडिंग दोस्तों हम लोग लिखेंगे अर्थव्यवस्था। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा दूसरा हेडिंग हो जाएगा, ध्यान से देखिए, दूसरा हेडिंग हो जाएगा हमारा अर्थव्यवस्था। यहाँ पे हम लोग लिखेंगे अर्थव्यवस्था, हमारा दूसरा हेडिंग हो गया। अब दोस्तों तीसरा हेडिंग देखेंगे कि प्रश्न के अंदर तीसरा हेडिंग क्या होगा और प्रश्न क्या कह रहा है। दोस्तों प्रश्न कह रहा है कि मानवीय अर्थव्यवस्था का वर्गीकरण कीजिए। तो सबसे पहले हम लोग अर्थव्यवस्था के बारे में जान लिए। अब दोस्तों हम लोग क्या लिखेंगे, अब लिखेंगे दोस्तों हम लोग अर्थव्यवस्था का अर्थ। देखिए मानवीय अर्थव्यवस्था ये प्रश्न जो है बहुत शॉर्ट करके दिया है, जबकि ये प्रश्न दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का है। ध्यान दीजिएगा ये प्रश्न दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का है, लेकिन आपको कंफ्यूज करने के लिए प्रश्न को शॉर्ट कर दिया गया है ताकि आपको कोई पॉइंट ना मिले हेडिंग बनाने के लिए। लेकिन हम इसको हेडिंग किस तरीके से बनाएंगे, हम अर्थव्यवस्था के बारे में पहले बताएंगे, उसके बाद अर्थव्यवस्था का अर्थ क्या होता है उसको लिखेंगे। यानी कि अगर आप चाहें, ध्यान दीजिए, अगर आप चाहें तो यहाँ पे लिख सकते हैं अर्थव्यवस्था का परिभाषा, यहाँ पे आप लिख सकते हैं अर्थव्यवस्था की परिभाषा भी लिख सकते हैं इस तरीके से। ध्यान दीजिए यहाँ पे आप लिख सकते हैं अर्थव्यवस्था की परिभाषा, और तीसरा हेडिंग लिख सकते हैं आप अर्थव्यवस्था का अर्थ। दोस्तों अगर आप बना के लिखेंगे तो जितना चाहे उतना लिख सकते हैं। यहाँ पे लिखेंगे अर्थव्यवस्था का अर्थ। सबसे पहले आप परिभाषा लिख लिए, उसके बाद आप लिख लिए अर्थ। अब चौथा हेडिंग क्या बनाएंगे, तो चौथा हेडिंग जो प्रश्न पूछ रहा है अब हम यहाँ पे लिखेंगे। तो चौथा प्रश्न क्या, चौथा हेडिंग क्या बनेगा, तो प्रश्न कह रहा है कि मानवीय अर्थव्यवस्था का वर्गीकरण कीजिए। तो सबसे पहले हम लोग भूमिका लिख लिए, उसके बाद अर्थव्यवस्था लिख लिए, अर्थव्यवस्था का परिभाषा यानी अर्थव्यवस्था लिख लिए, अर्थव्यवस्था का परिभाषा हो गया, उसके बाद अर्थव्यवस्था का अर्थ हो गया, उसके बाद हम लोग लिखेंगे मानवीय अर्थव्यवस्था। तो अब यहाँ पे दोस्तों हमारा अगला जो हेडिंग होगा वो हो जाएगा दोस्तों मानवीय अर्थव्यवस्था। दोस्तों वीडियो थोड़ा लंबी होगी, आप घबराइएगा मत। मानवीय अर्थव्यवस्था। अब दोस्तों हम लोग यहाँ पे मानवीय अर्थव्यवस्था के बारे में लिखेंगे अच्छे तरीके से कि मानवीय अर्थव्यवस्था क्या होता है। दोस्तों देखिए, जो प्रश्न पूछता है अगर आप डायरेक्ट वही लिखेंगे तो आपका जो हेडिंग है कम से कम एक या दो हेडिंग में पूरा उत्तर खत्म हो जाएगा। लेकिन अगर आप एक से दो हेडिंग बना करके लिखेंगे तो आपको ज़्यादा नंबर नहीं मिलेगा। इसीलिए जो प्रश्न पूछता है उसको थोड़ा सा अपने दिमाग से घुमा घुमा करके बना बना के लिखना पड़ता है हेडिंग, तब जाके आपको अच्छा नंबर मिलता है। तो पहले हम लोग भूमिका लिख लिए, उसके बाद अर्थव्यवस्था की परिभाषा लिख लिए। जबकि इस क्वेश्चन के अंदर ज़्यादा पॉइंट नहीं दिया हुआ है, ध्यान से देखेंगे तो बस दो पॉइंट है मानवीय अर्थव्यवस्था, बस दो ही पॉइंट के अंदर आपको हेडिंग लिखना है। तो सबसे पहले हम लोग अर्थव्यवस्था लिखेंगे हेडिंग बनाने के लिए, उसके बाद अर्थव्यवस्था का अर्थ लिखेंगे, उसके बाद जोड़ के लिख देंगे मानवीय अर्थव्यवस्था जो प्रश्न में पूछा है। तो मानवीय अर्थव्यवस्था हम लिख लिए हैं। अब अगला हेडिंग, पांचवा हेडिंग क्या बनाएंगे, तो ध्यान समझिए। पांचवा दोस्तों हेडिंग बना सकते हैं हम, मानवीय अर्थव्यवस्था का वर्गीकरण करने के लिए कह रहा है। देखिए कह रहा है कि मानवीय अर्थव्यवस्था का वर्गीकरण कीजिए, तो तीसरे हेडिंग में हम यहाँ से यहाँ तक केवल लिखेंगे मानवीय अर्थव्यवस्था के बारे में। और चौथे हेडिंग में क्या करेंगे, चौथे हेडिंग में हम यहाँ से लेके और यहाँ तक लिख देंगे इसका वर्गीकरण करने के लिए। तो मानवीय अर्थव्यवस्था का इतना हम लेके लिख देंगे। तो अगला हेडिंग जो बना के लिख देंगे हम यहाँ पे, हमारा पांचवा हेडिंग हो जाएगा मानवीय अर्थव्यवस्था का वर्गीकरण। जो प्रश्न में पूछा है हम वो लिख देंगे यहाँ पे, मानवीय अर्थव्यवस्था का वर्गीकरण। यहाँ पे हम लिख देंगे मानवीय मानवीय अर्थव्यवस्था का वर्गीकरण, हमारा पांचवा हेडिंग हो गया। अब दोस्तों छठा हेडिंग देखेंगे कि छठा हेडिंग क्या हो सकता है। तो दोस्तों देख रहे हैं कि क्वेश्चन के अंदर कोई पॉइंट बचा नहीं है लिखने के लिए, तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पे लास्ट में लिख देंगे इसका निष्कर्ष। तो दोस्तों हम यहाँ पे निष्कर्ष लिख देंगे और इस प्रश्न का हेडिंग हमारा कंप्लीट हो जाएगा। तो दोस्तों देखिए सबसे पहले हम लोग प्रश्न को समझ लेते हैं। प्रश्न क्या कर रहा था, प्रश्न कर रहा था कि मानवीय अर्थव्यवस्था का वर्गीकरण कीजिए। प्रश्न बहुत साठ है, अगर हम डायरेक्ट लिख देंगे मानवीय अर्थव्यवस्था और इसके अंदर उत्तर लिख देंगे तो हमारा एक ही हेडिंग का पूरा उत्तर खत्म हो जाएगा। तो इस तरीके से आपको नहीं लिखना है, आपको क्या करना है, आपको पहले लिखना है भूमिका, उसके बाद आप लिखेंगे अर्थव्यवस्था की परिभाषा, उसके बाद लिखेंगे अर्थव्यवस्था का अर्थ, उसके बाद लिखेंगे मानवीय अर्थव्यवस्था, फिर लिखेंगे आप मानवीय अर्थव्यवस्था का वर्गीकरण। तो इस तरीके से आपको थोड़ा दिमाग लगाना है और लिखना है। तो पांचवा हेडिंग हमारा पांचवें प्रश्न का हेडिंग हो गया। अब हम लोग दोस्तों छठे प्रश्न का हेडिंग लिखना सीखेंगे कि छठा प्रश्न हमारा क्या है। तो छठा प्रश्न हमारा कह रहा है, देखिए कि सक्रियता सिद्धांतों की आलोचनात्मक व्याख्या करते हुए क्रियाशीलता सिद्धांत के बारे में बताइए। दोस्तों जब इतना लंबा प्रश्न आता है तो भी बच्चे घबरा जाते हैं कि इसका हेडिंग कैसे बनाना है। देखिए इसमें दोस्तों आपको बहुत सारा पॉइंट मिला है, अगर आप पॉइंट को ध्यान से देखेंगे तो आपका बहुत सारा हेडिंग बन जाएगा। जैसे यहाँ पे पहला आप क्या करेंगे, सबसे पहले तो आप इसकी भूमिका लिखेंगे, भूमिका लिखना बहुत जरूरी होता है। तो सबसे पहले हम लोग लिखेंगे भूमिका, स्टेप बाय स्टेप हम लोग लिखते चलेंगे। यहाँ पे दोस्तों आपका हो गया प्रश्न नंबर छः, प्रश्न नंबर छः का हमारा लिखेंगे, प्रश्न नंबर छः का पहला हेडिंग हमारा लिखेंगे। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे प्रश्न नंबर छः का पहला हेडिंग हो जाएगा हमारा भूमिका, भूमिका हम लिख लेंगे पहले। उसके बाद दूसरा हेडिंग क्या होगा, देखिए अब प्रश्न नंबर छः का दूसरा हेडिंग क्या होगा, तो दोस्तों यहाँ पे कह रहा है सक्रियता सिद्धांत, यहाँ पे हमको पॉइंट मिल गया सक्रियता सिद्धांत, तो हम दूसरा पॉइंट दूसरा हेडिंग लिख देंगे सक्रियता सिद्धांत। तो यहाँ पे हमारा दूसरा हेडिंग हो जाएगा सक्रियता, सक्रियता सिद्धांत। यह हमारा क्या हो गया, यह हमारा दूसरा हेडिंग हो गया सक्रियता सिद्धांत। अब यहाँ पे तीसरा हेडिंग क्या लिख सकते हैं, तो देखिए यहाँ पे हम लोग सक्रियता सिद्धांत हो गया। अब दोस्तों कह रहा है कि सक्रियता सिद्धांतों की आलोचनात्मक व्याख्या कीजिए। तो अब हम लोग क्या करेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक इसको ले लेंगे हेडिंग के रूप में। पहले हम लोग इतना लिए सक्रियता सिद्धांत यहाँ तक लिए, अब हम लोग यहाँ से यहाँ तक लेके इसको हेडिंग के रूप में लिख लेंगे। तो अब हो जाएगा हमारा सक्रियता सिद्धांतों की आलोचना, आलोचनात्मक व्याख्या। तो अगला हेडिंग हो जाएगा हमारा, तीसरा हेडिंग हो जाएगा कि सक्रियता, सक्रियता सिद्धांतों की, सक्रियता सिद्धांतों की आलोचनात्मक, आलोचनात्मक व्याख्या। यहाँ पे दोस्तों हो जाएगा सक्रियता सिद्धांतों की आलोचना, आलोचनात्मक व्याख्या, यह आपका हो जाएगा तीसरा हेडिंग। तो तीसरा हेडिंग हम बना लिए। अब कह रहा है कि सक्रियता सिद्धांतों की आलोचनात्मक व्याख्या करते हुए क्रियाशीलता सिद्धांत के बारे में बताइए। दोस्तों अब यहाँ पे क्रियाशीलता सिद्धांत के बारे में पूछ रहा है, तो अब हम लोग क्या करेंगे, अगला हेडिंग बनाएंगे क्रियाशीलता सिद्धांत। पॉइंट दोस्तों इसके अंदर बहुत है, लिखने में कोई दिक्कत नहीं होगा, बस थोड़ा सा आप दिमाग लगाएंगे तो आ जाएगा। पहला हेडिंग हम बना लिए क्या, पहला हेडिंग हम लिखे इसके अंदर भूमिका, दूसरा हेडिंग बना लिए सक्रियता सिद्धांत, क्योंकि पॉइंट के अंदर यहाँ पे प्रश्न में दिया है सक्रियता सिद्धांत, तो दूसरा हेडिंग हम लिख लिए सक्रियता सिद्धांत। अब तीसरा कह रहा है तो तीसरे के अंदर यहाँ से यहाँ तक लिख लेंगे सक्रियता सिद्धांतों की आलोचनात्मक व्याख्या, तो तीसरा हेडिंग हमारा हो जाएगा सक्रियता सिद्धांतों की आलोचनात्मक व्याख्या। अब चौथा हेडिंग क्या लिखेंगे, तो ध्यान समझिए, चौथा हेडिंग हमारा हो जाएगा, यहाँ पे पूछ रहा है कि क्रियाशीलता सिद्धांत के बारे में बताइए, तो यहाँ पे चौथा, चौथा हेडिंग हो जाएगा क्रियाशीलता सिद्धांत। तो हम यहाँ पे दोस्तों लिखेंगे क्रियाशीलता, क्रियाशीलता सिद्धांत, ये हमारा हो जाएगा चौथा हेडिंग, ये हमारा हो गया चौथा हेडिंग क्रियाशीलता सिद्धांत। अब दोस्तों देखेंगे कि प्रश्न के अंदर और क्या बच रहा है। तो दोस्तों देखिए इस तरीके के प्रश्न में जब आपको ज़्यादा पॉइंट नहीं मिलता है, डायरेक्ट लिखा होता है कि इसके बारे में बताइए, तो इसमें ज़्यादा हेडिंग हम नहीं बनाते हैं, जितना हेडिंग बनने लायक होता है उतना बनाते हैं, उसके बाद लास्ट में हम निष्कर्ष लिख देते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग पांचवें प्रश्न हेडिंग में लिख देंगे, यहाँ पे पांचवा हेडिंग दोस्तों हमारा हो जाएगा निष्कर्ष, और निष्कर्ष लिख के हम इसके बारे में एक्सप्लेन कर देंगे। क्योंकि देखिए पांचवा छठा प्रश्न जो आपका था इसमें डायरेक्ट कह रहा है कि सक्रियता सिद्धांतों की आलोचनात्मक व्याख्या कीजिए, यानी कि आलोचनात्मक व्याख्या करने के लिए कह रहा है और क्रियाशीलता सिद्धांत के बारे में पूछ रहा है। तो हम यहाँ पे डायरेक्ट लिखेंगे क्या, सबसे पहले भूमिका लिखेंगे, उसके बाद सक्रियता सिद्धांत लिखेंगे, फिर सक्रियता सिद्धांतों की आलोचनात्मक व्याख्या। अब अगर आप चाहें तो इसके अंदर अगर आपको थोड़ा याद है तो इसके अंदर पॉइंट नंबर एक, पॉइंट नंबर दो, इस तरीके से करके आप बता सकते हैं। उसके बाद चौथा हेडिंग लिखेंगे क्रियाशीलता सिद्धांत, जो प्रश्न में पूछा। और लास्ट में जब आपको कोई हेडिंग नहीं मिलेगा बनाने के लिए तो लास्ट में आप निष्कर्ष लिख देंगे, तो आपका छठा प्रश्न का हेडिंग कंप्लीट हो जाएगा। अब दोस्तों हम लोग छठा प्रश्न का हेडिंग लिख लिए। अब हम लोग सातवें प्रश्न का लास्ट प्रश्न का हेडिंग बना करके देखेंगे कि इसका हेडिंग क्या कैसे बनेगा और ये प्रश्न क्या कर रहा है। तो प्रश्न कह रहा है दोस्तों, जन स्थानांतरण या मानव प्रवास का अर्थ क्या होता है, जो बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो geography में हर बार आता है। जन स्थानांतरण या मानव प्रवास का अर्थ क्या होता है। तो सबसे पहला पॉइंट तो आपको यहाँ पे दिख रहा है जन स्थानांतरण, उसके बाद मानव प्रवास भी दिख रहा है। तो इसका हेडिंग कैसे बनाएंगे, तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग लिखेंगे इसकी भूमिका। ध्यान देखिए, सबसे पहले हम लोग लिखेंगे दोस्तों इसकी भूमिका। तो यहाँ पर दोस्तों सातवें प्रश्न नंबर सातवें का आपका पहला हेडिंग हो जाएगा भूमिका। किसी भी प्रश्न का दोस्तों भूगोल के अंदर आप भूमिका लिखिएगा, जरूर लिखिएगा। पहला हेडिंग होगा आपका भूमिका। अब देखिए दोस्तों प्रश्न को पढ़ेंगे, प्रश्न क्या कर रहा है, कह रहा है कि जन स्थानांतरण या मानव प्रवास का अर्थ क्या होता है। तो दोस्तों यहाँ पे जन स्थानांतरण पूछ रहा है, तो पहला पॉइंट हमारा क्या हुआ, जन स्थानांतरण हुआ। तो अब हम यहाँ पे लिखेंगे जन स्थानांतरण। तो यहाँ पे दोस्तों हम लिखेंगे दूसरा हेडिंग हमारा हो जाएगा, दूसरा हेडिंग हो जाएगा दोस्तों हमारा जन स्थानांतरण। दूसरा हेडिंग हो गया हमारा जन स्थानांतरण, यानी जो मनुष्य होते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाते हैं। उसके बाद दोस्तों तीसरा हेडिंग क्या हो सकता है, तो तीसरा हेडिंग के लिए हम प्रश्न को फिर पढ़ेंगे, जन स्थानांतरण या मानव प्रवास। तो दोस्तों यहाँ पे पूछ रहा है कि जन स्थानांतरण या मानव प्रवास का अर्थ बताइए। तो जब ये अर्थ पूछ रहा है, देखिए प्रश्न पूछ रहा है कि जन स्थानांतरण या मानव प्रवास, इन दोनों का अर्थ पूछ रहा है। देखिए प्रश्न को भी थोड़ा समझना जरूरी होता है, प्रश्न आपको कंफ्यूज करने के लिए कई तरीके से पूछता है। तो यहाँ पे जन स्थानांतरण और मानव प्रवास दोनों का अर्थ पूछ रहा है, तो हम सबसे पहले जन स्थानांतरण का अर्थ लिखेंगे, उसके बाद मानव प्रवास और मानव प्रवास का अर्थ लिखेंगे। तो हम यहाँ पे लिखेंगे जन, हेडिंग हम लिखेंगे जन स्थानांतरण का अर्थ, जन स्थानांतरण का हम यहाँ पे अर्थ लिख देंगे, यह हमारा हो जाएगा तीसरा हेडिंग, जन स्थानांतरण का अर्थ हमारा हो जाएगा तीसरा हेडिंग। अब चौथा हेडिंग क्या लिखेंगे, तो देखिए अब चौथा हेडिंग कह रहा है प्रश्न में जन स्थानांतरण हो गया, जन स्थानांतरण का अर्थ हो गया। अब हम लोग लिखेंगे मानव प्रवास और मानव प्रवास का अर्थ। तो यहाँ पे दोस्तों हम लोग लिखेंगे पहला है, चौथा हेडिंग हो जाएगा हमारा मानव प्रवास, मानव प्रवास हो जाएगा क्योंकि प्रश्न में पूछा है मानव प्रवास। अब पांचवा हेडिंग दोस्तों हम बना सकते हैं, मानव प्रवास हो गया। अब यहाँ पे लिखेंगे मानव प्रवास का अर्थ, क्योंकि देखिए प्रश्न में साफ साफ कहा है कि जन स्थानांतरण या मानव प्रवास का अर्थ बताइए, यानी कि दोनों का अर्थ बताना है। तो सबसे पहले हम दोनों को लिख लेंगे और इन दोनों का अर्थ लिखेंगे। तो मानव प्रवास हो गया हमारा, अब मानव प्रवास का अर्थ लिखेंगे। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा अगला हेडिंग हो जाएगा मानव प्रवास का, मानव प्रवास का अर्थ, मानव प्रवास का हम यहाँ पे अर्थ लिख लेंगे, मानव प्रवास का अर्थ हमारा हो गया। दोस्तों देखिए सबसे पहले हम भूमिका लिखे हैं, उसके बाद जन स्थानांतरण लिखे हैं और जन स्थानांतरण का अर्थ लिखे हैं, क्योंकि अगर जन स्थानांतरण के बारे में लिख रहे हैं तो इसका अर्थ भी लिखिए, क्योंकि प्रश्न के अंदर अर्थ लिखने के लिए कहा है। तो हम जन स्थानांतरण लिखेंगे तो जन स्थानांतरण का अर्थ भी लिखेंगे। उसके बाद मानव प्रवास हो गया, उसके बाद मानव प्रवास का अर्थ भी लिखेंगे, क्योंकि मानव प्रवास लिखेंगे तो मानव प्रवास का अर्थ भी लिखना पड़ेगा और जन स्थानांतरण लिखेंगे तो जन स्थानांतरण का अर्थ भी लिखना पड़ेगा। अब दोस्तों देखेंगे कि प्रश्न के अंदर अब हमारा क्या बचा है। तो अब दोस्तों प्रश्न के अंदर हमारा जन स्थानांतरण हो गया, मानव प्रवास का अर्थ हो गया। अब यहाँ पे दोस्तों कुछ नहीं बचा है, तो लास्ट में हम क्या करेंगे, लास्ट में हम यहाँ पे लिख देंगे निष्कर्ष। तो छठा हेडिंग दोस्तों हमारा हो जाएगा, यहाँ पे हमारा हो जाएगा निष्कर्ष। इस तरीके से दोस्तों हमारा सातवें प्रश्न का हेडिंग कंप्लीट हो गया। पहले हम लोग भूमिका लिख लिए, उसके बाद जन स्थानांतरण और इस तरीके से हम सातवां प्रश्न का हेडिंग लिख लिए। तो इस तरीके से दोस्तों अगर आप सातवें प्रश्न को देखेंगे तो सातवें प्रश्न के अंदर छह हेडिंग बनाए, जो कि बहुत आसान प्रश्न था कि जन स्थानांतरण या मानव प्रवास का अर्थ क्या होता है। तो बहुत लोग ये समझते हैं कि केवल मानव प्रवास का अर्थ ही पूछ रहे हैं। जैसे यहाँ पे क्वेश्चन है कि जन स्थानांतरण या मानव प्रवास का अर्थ बताइए, तो बहुत लोग ये समझते हैं कि केवल मानव प्रवास का अर्थ पूछ रहा है, जबकि ये दोनों का अर्थ पूछ रहा है, क्योंकि बीच में या या करके दिया है, तो इसका मतलब ये हुआ कि इसका और इसका दोनों का अर्थ पूछ रहा है, तो दोनों का अर्थ आपको लिखना पड़ेगा। तो दोस्तों इस तरीके से आप क्या करेंगे, भूगोल के अंदर आप इस तरीके से क्वेश्चन को पढ़ेंगे, पॉइंट को समझेंगे और पॉइंट को समझ करके उसका हेडिंग बनाएंगे और सबसे पहले भूमिका और लास्ट में आप निष्कर्ष लिखेंगे। इस तरीके से अगर आप लिखेंगे तो आपको अच्छा खासा नंबर मिलेगा और आप किसी भी प्रश्न का हेडिंग बना लेंगे बहुत ही अच्छे तरीके से। तो इस वीडियो को मैं यहीं पे स्किप करता हूँ क्योंकि वीडियो बहुत लंबी हो चुकी है और अगले वीडियो में आपको बताऊंगा किसी नेक्स्ट टॉपिक ऊपर। आप कमेंट करके बताइएगा कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।